Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, काफ़ी समय से ना कोई वैकेंसी आ रही, ना ही UPTET का एग्ज़ाम हो रहा था। इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि पिछले साल सरकार की तरफ से उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन कर दिया गया था, जिसके अंतर्गत ये लक्ष्य रखा गया था कि जो भी वैकेंसीज शिक्षा विभाग से रिलेटेड होंगी वो सभी इस चयन आयोग के अंतर्गत कर दी गई जाएंगी, जो कि पहले पीएनपी के माध्यम से या अदर अदर कम जो विभाग है उनके माध्यम से कराई जाती थीं। तो आपको बताना चाहेंगे डॉक्टर कीर्ति पांडे को कल आयोग का अध्यक्ष नियुक्त कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, अभी हाल ही की अपडेट है जो गोरखपुर यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आती थी और इनको आयोग का अध्यक्ष बना दिया गया था। पहले कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए थे, लेकिन पूर्णकालिक अध्यक्ष के रूप में कीर्ति पांडे आज अपना कार्यभार ग्रहण करेंगी। अब यहाँ पर सबसे बड़ा प्रश्न ये आता कि शिक्षक भर्ती को लेकर क्या कार्य करने वाली हैं, इसको लेकर मीडिया में इनके द्वारा बातचीत की गई और क्या-क्या भर्तियाँ इसके अंतर्गत आने वाली हैं वो सब आप लोगों को बताएंगे। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि कीर्ति पांडे को शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष पद पर नियुक्त कर दिया गया है, नियुक्ति प्रदान की गई है। ये आप लोग आदेश देख सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो आप लोग देखेंगे नए अध्यक्ष के आते ही दो साल से लंबित भर्तियों को मिलेगी रफ्तार, जैसा कि न्यूज़पेपर वाले निकाल रहे हैं। उम्मीद कर सकते हैं इस प्रकार की हो सकता है कि ऐसा नहीं होगा, ये क्लियर अभी नहीं है। तो यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे अगस्त 2022 में पूरी हो चुकी दो भर्तियों के लिए आवेदन प्रक्रिया जो कि अभी तक आगे नहीं बढ़ी है। TGT PGT के एग्जाम से या कोई प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ी है। ये सबसे बड़ी भर्ती इनके लिए होने वाली है। इसके साथ ही साथ UPTET का एग्ज़ाम भी पिछले दो वर्ष से नहीं किया गया है। और UPTET के साथ साथ सबसे बड़ी बात है जो आपकी प्राइमरी टीचर भर्ती, जो आपकी सुपर टेट एग्ज़ाम है, वो भी बहुत ही लंबे समय से नहीं हुआ। हर साल डीएलएड के कैंडिडेट, डीएलएड अभ्यर्थी आ रहे हैं, लेकिन कोई भी भर्ती वगैरह नहीं निकाली जा रही है। तो अब देखने वाली बात यहाँ पर होगी कि क्या नई वैकेंसीज निकलेंगी, क्या ये आने वाले समय में क्या करेंगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मुख्य रूप से क्या इनके अंतर्गत आता। तो ये देखिए लिखा है प्राथमिक से उच्चतर शिक्षा तक की नियुक्तियां करेगा आयोग। तो प्राथमिक स्तर के बाद जो आपकी एडेड, TGT, PGT और उच्चतर आयोग की जो भी वैकेंसीज होती हैं वो सभी इस आयोग के अंतर्गत होती हैं। इसमें एक अध्यक्ष और बारह पद, बारह सदस्य रखे गए हैं जो इसके लिए पूरी गाइडलाइन तैयार करेंगे, पूरी प्रक्रिया को आगे ससमय कंप्लीट करने की उम्मीद करते हुए आगे बढ़ाएंगे। अब देखना होगा कि क्या इस प्रकार के कार्य होंगे, क्या आगे जल्द से जल्द भर्तियां और अन्य कार्य होते रहेंगे। तो जो भी अपडेट होगी आपको देते रहेंगे। तब तक के लिए thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।